दोस्तों हाजिर हूं मैं आप लोगों के लिए एक और new business idea लेकर जिसके अंदर आप जबरदस्त मुनाफा कमा सकते हैं। देखिए दोस्तों, नॉर्मली business में क्या होता है, आपको 20% का, 30% का या फिर 50% का या फिर बहुत ज्यादा पकड़ लिया तो 100% का मुनाफा होता है। लेकिन जो business idea आज की वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं उसमें आप 500% से ज्यादा का मुनाफा कमा सकते हैं। हाँ, अब कैसे कमा सकते हैं वो मैं आपको बताऊं, उससे पहले आप ये देखिए। देखिए मैं आ चुका हूं इट्जी के प्लेटफॉर्म पे और यहां पर आप देख सकते हैं ये जो डोरमेट है ये बिक रही है 15,502 रुपए की। अब आप में से काफी सारे लोग सोच रहे होंगे एक डोरमेट के लिए इतना पैसा कौन खर्चा करता होगा। सो मैं आपको बता दूं, इट्जी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर इंडिया से ज्यादा बाहर के देशों का क्राउड होता है। सो आप यूं समझ लीजिए लगभग 90% क्राउड जो होता है वो यूके से, यूएस से या बाहर के देशों से होता है। सो वहां के लिए 15,000 रुपए बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है। अगर आपको मेरी बात पे यकीन नहीं हो रहा तो मैं क्या करता हूं, इस प्लेटफॉर्म को सबसे पहले कन्वर्ट करता हूं यूएसडी में। अभी यहाँ पे इंडियन रुपीज में प्राइस दिखा रहा है। सो सिंपली नीचे की तरफ चलते हैं, यहाँ पे देखिए आईएनआर का ऑप्शन दिया गया, इस पे मैं क्लिक करता हूं और यहां से जाके मैं इसको यूएसडी में कन्वर्ट कर देता हूं और यहां पे इसको सेव करते हैं। उसके बाद में आप देख सकते हैं इसकी प्राइस अभी दिखा रहा है 180 डॉलर। अब आप खुद सोचिए जो अमेरिका में रहते हैं, यूके में रहते हैं, उनके लिए 180 डॉलर बहुत ज्यादा अमाउंट नहीं होता है। सो वो लोग इस प्रकार की चीज को डेफिनेटली खरीदते ही खरीदते हैं। और अगर आपको मेरी बात पे यकीन नहीं हो रहा तो आप नीचे की तरफ देख सकते हैं इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए टोटल 72 रिव्यूज हैं। अब मैं आपको एक चीज यहां पे बोलना चाहूंगा, अगर 10 कस्टमर या 12 कस्टमर खरीदते हैं तो उनमें से कोई एक या दो ही ऐसे होते हैं जो रिव्यू करते हैं। आप खुद सोचिए, आपने इतने सारे प्रोडक्ट खरीदे होंगे, क्या आप रेगुलर बेसिस पे हर प्रोडक्ट के लिए रिव्यू करते हैं? Answer is no. सो दोस्तों अगर 72 रिव्यूज है मतलब ये प्रोडक्ट कम से कम 700 लोगों ने तो खरीदा ही होगा। अब कितना पैसा इसने कमाया होगा ये मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आप ये देख लीजिए, अगर नीचे की तरफ हम जाते हैं सो ये जो सेम सेलर है इसके जो दूसरे प्रोडक्ट्स है इसी टाइप के प्रोडक्ट है, ये देखिए ये बेच रहा है 185 डॉलर में, उसके बाद में 170 डॉलर में, फिर 150 डॉलर में। अगर आपको डॉलर में समझ में नहीं आ रहा तो इसको फिर से मैं आईएनआर में कन्वर्ट कर देता हूं और मैंने आईएनआर में कन्वर्ट कर लिया है। अब देख लीजिए यहाँ पे ये वाला प्रोडक्ट बेच रहा है सेम सेलर 15,932 रुपए में, ये 14,000 में, ये 12,000 में, ये 16,000 में, ये 38,000 रुपए में। इतना महंगा ये बिक रहा है। अगर आपको लग रहा है खाली ये सेलर है यही महंगा बेच रहा है तो आप नीचे की तरफ देख सकते हैं जो दूसरे सेलर है वो भी ऑलमोस्ट इसी प्राइस में बेच रहे हैं। यहाँ पे देखिए ये बेच रहा है 11,000 में, ये 11,900 रुपए में, ये 12,900 रुपए में, उसके बाद में 11,900 रुपए में, ये 16,000 रुपए में। मतलब इस प्रोडक्ट की प्राइस इंटरनेशनल मार्केट में ऑन एन एवरेज 10 से 12,000 रुपए तो है ही है। अब दोस्तों आप खुद सोचिए इसे बनाने में क्या 10 से 12,000 रुपए का खर्चा आता है? Answer is no. तो कितना खर्चा आता है? ए टू जेड पूरी इंफॉर्मेशन आज की वीडियो के अंदर मैं आपको देने वाला हूं, लेकिन उससे पहले ये समझ लेते हैं कि ये जो पर्टिकुलर सेलर है इसने अब तक इस प्रोडक्ट को सेल करके कितना पैसा कमाया होगा। सो एक सिंपल सा कैलकुलेशन करते हैं। देखिए इसके प्रोडक्ट का प्राइस है 15,502 रुपए और इसके अब तक टोटल रिव्यू है 72। तो जैसे कि मैंने कहा कि अगर 10 लोग खरीदते हैं तो एक कोई आदमी होता है जो रिव्यू करता है, तो कम से कम 720 लोगों ने प्रोडक्ट को परचेस किया होगा। सो इसका सिंपल सा कैलकुलेशन कर लेते हैं। यहां पे मैं करता हूं 720 भी नहीं, हम इधर 700 ही पकड़ लेते हैं। तो 700 इंटू मैं करता हूं 15,000 रुपए पकड़ लेता हूं। तो देखिए यहां पे फिगर आता है 1 करोड़ 5 लाख रुपए। मतलब इस सेलर ने अब तक खाली ये प्रोडक्ट सेल करके इतने पैसे कमाए हैं। अब अगर आपको लग रहा है नहीं नहीं 700 लोगों ने नहीं परचेस किया होगा, सो एक काम करते हैं 700 का कैलकुलेशन नहीं करते हैं, 300 का कैलकुलेशन करते हैं। सो मैं यहां से इसको क्लियर कर देता हूं, 300 इंटू 15,000 करते हैं।
आंसर आप देख सकते हैं 45 लाख रुपए। मतलब इस सेलर ने खाली एक प्रोडक्ट से अब तक 45 लाख रुपए तो कम से कम कमाए होंगे, इससे ज्यादा ही कमाए होंगे। सो दोस्तों अगर आप चाहें तो आप भी इस प्रकार की चीज इंडिया में बनाकर बाहर के देशों में सेल कर सकते हैं और जबरदस्त पैसे कमा सकते हैं। अब कहां पे सेल कर सकते हैं? यही प्लेटफॉर्म है इट्जी, ये बहुत ही जबरदस्त प्लेटफॉर्म है। इसके ऊपर अगर आपको चाहिए कि मैं डिटेल में डेडिकेटेड वीडियो बनाऊं जिसके अंदर मैं आपको ए टू जेड पूरी इंफॉर्मेशन दूं कि कैसे इट्जी के प्लेटफॉर्म पर आप अपना सेलर अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, कैसे प्रोडक्ट की लिस्टिंग कर सकते हैं, तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताना, मैं वीडियो जरूर बना दूंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि चैनल के ऊपर मैं आप लोगों के लिए अलग अलग business ideas, अर्निंग से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस बनाकर अपलोड करता हूं। तो अगर आपको इस प्रकार का कंटेंट देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हे दोस्तों, मेरा नाम है रजनीकांत शर्मा और आप देख रहे हैं Kamao Aur Kamane Do यूट्यूब चैनल। अब दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो के अंदर ये तो बता दिया कि business idea के अंदर आपको कौन सा प्रोडक्ट बनाना है और कहां पे सेल करना है। अब बात कर लेते हैं इस प्रोडक्ट को बनाने के लिए आपको किन किन चीजों की जरूरत पड़ने वाली है, जिसमें सबसे पहला होने वाला है रबर मैट। अब देखिए ये जो रबर मैट होती है ये आप चाहें तो स्क्वायर फुट के हिसाब से रोल का रोल खरीद सकते हैं या फिर ये कटी कटाई ऐसी रबर मैट आपको मिल जाती है। इसकी प्राइस मार्केट में होती है लगभग पचास रुपए से लेकर सौ रुपए के बीच में। दूसरी चीज जिसकी आपको जरूरत पड़ेगी वो है इस प्रकार के पत्थर, इनको कहते हैं स्मूथ रिवर पेबल। अब दोस्तों ये आपको कहां पे मिलेंगे? अगर आपके आसपास में कोई नदी है या फिर समंदर है तो वहां पे आप चेकआउट कर सकते हैं, वहां पे आपको easily completely free of cost में मिल जाएगा। लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि आपको वहां से नहीं लाना, आप खरीदना चाहते हैं, तो मैं आपको बता देता हूं। देखिए आप ये स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये जो पत्थर होते हैं लगभग चालीस रुपए किलो के हिसाब से मिलते हैं। लेकिन ये इंडिया मार्ट पे मैं आपको दिखा रहा हूं, यहाँ पे आपको बल्क में खरीदना होगा। मतलब कम से कम मिनिमम ऑर्डर यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है वो है हजार किलो का, मतलब चालीस हजार रुपए का माल आपको खरीदना होगा। लेकिन मान लीजिए कि आप चालीस रुपए किलो के हिसाब से नहीं खरीदते, अपने लोकल एरिया में आप जाएंगे तो आपको आसानी से अस्सी रुपए से लेकर सौ रुपए किलो के हिसाब से मिल ही जाएगा। लेकिन अगर आसपास में नदी है, समंदर है, तो एक बार वहां भी चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। तीसरी चीज है सिलिकॉन ग्लू। अब ये जो पत्थर है इनको रबर की मैट के ऊपर चिपकाने के लिए आपको सिलिकॉन ग्लू की जरूरत पड़ने वाली है। ये आपको मार्केट में मिल जाएगा लगभग एक सौ दस रुपए का दो सौ साठ एम एल। चौथी चीज जिसकी आपको जरूरत पड़ेगी वो है कॉकिंग गन। अब देखिए ये जो गन आप देख पा रहे हैं इसके अंदर आप सिलिकॉन ग्लू को डालेंगे और इसकी मदद से ही आप पत्थर के ऊपर चिपका पाएंगे और ये आपको मार्केट में एक सौ अस्सी रुपए से लेकर दो सौ रुपए के बीच में मिल जाएगी। पांचवी चीज है पेंट। देखिए सारे पत्थर को चिपकाने के बाद में उसके ऊपर आपको शाइनिंग देनी होगी या फिर मैट फिनिश करना होगा, तो उसके हिसाब से आपको पेंट भी खरीदना होगा। उसके बाद में दोस्तों आपको छोटे मोटे कुछ और भी चीजें चाहिए होंगी, जैसे कि कटर की जरूरत पड़ेगी, सेलो टेप की जरूरत पड़ेगी और हाँ आपको पैकेजिंग मटेरियल की भी जरूरत पड़ने वाली है, क्योंकि इंडिया के अंदर माल बनाकर बाहर के देश में सेंड करने के लिए आपको प्रॉपर पैकेजिंग की भी जरूरत होगी। सो दोस्तों इतनी सारी चीजों की जरूरत पड़ने वाली है इसे बनाने के लिए। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि इसे बनाया कैसे जाता है। वैसे आप में से मैक्सिमम लोग समझ ही गए होंगे कि इसे बनाना बहुत सिंपल है। देखिए सबसे पहले जो रबर की मैट होती है उसको रखा जाता है, उसके बाद में एक एक ये जो पत्थर है इनको लेकर इसके अंदर सिलिकॉन ग्लू लगाया जाता है और मैट के ऊपर रखा जाता है। ऐसे करके आपको पूरे मैट के ऊपर पत्थर को लगा देना है और उसके बाद में इसे सूखने के लिए छोड़ देना है। एक बार जब ये सूख जाएगा तो उसके ऊपर से आपको इसके ऊपर पेंट करना होगा। आप चाहें तो स्प्रे की मदद से कर सकते हैं या फिर चाहें तो ब्रश की मदद से भी कर सकते हैं। सो बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। इस प्रकार ये जो डोर मैट है ये बनकर तैयार हो जाता है। अब दोस्तों अभी भी आप में से किसी के मन में ये डाउट आ रहा है कि बाहर के लोग इसे क्यों खरीदते हैं। सो मैं आपको एक चीज बता देता हूं। देखिए इस प्रकार की जो मैट होती है इसका इस्तेमाल मोस्टली बाथरूम में किया जाता है। नहाने के बाद में सबसे पहले इसके ऊपर पांव को रगड़ा जाता है, फिर बाहर निकलते हैं। तो दोस्तों वहां के लोग क्या करते हैं, नेचर के साथ कनेक्टेड रहने के लिए इस प्रकार के प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करते हैं और साथ ही साथ में वहां के हिसाब से एक सौ अस्सी डॉलर का ही आता है। सो उनके लिए खरीदना भी कोई बहुत महंगी बात नहीं है। सो वो लोग आसानी से इसे खरीद ही लेते हैं। सो दोस्तों अगर आप भी चाहें तो आप भी बनाकर इसे बेच सकते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं इसे बनाने में कितना कॉस्टिंग आने वाला है। सो उसका सिंपल सा कैलकुलेशन मैं आपको बता देता हूं। देखिए दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया था रबर मैट आपको कटी कटाई मार्केट में मिल जाएगी लगभग पचास रुपए से लेकर सौ रुपए के बीच में। सो मैं मान के चलता हूं आपने सौ रुपए की अच्छी वाली खरीदी तो एक रबर मैट का कॉस्टिंग हो जाएगा सौ रुपया। उसके बाद में आपको ये जो पत्थर है ये खरीदने होंगे और मैंने आपको बताया बल्क में खरीदेंगे तो आपको चालीस रुपए के हिसाब से मिल जाएंगे और अगर आप कम क्वांटिटी में खरीदेंगे तो आपको थोड़ा महंगे मिलेंगे। सो मैं मान के चलता हूं आपने एक किलो जो पत्थर है वो लगभग सौ रुपए किलो के हिसाब से खरीदा और एक मैट बनाने में लगभग आपके दो किलो पत्थर लग जाएंगे। सो आपका कॉस्टिंग हो जाएगा दो सौ रुपया। उसके बाद में जो सिलिकॉन ग्लू है मैं मान के चलता हूं पचास रुपए का सिलिकॉन ग्लू लग जाता है और पचास रुपए का आपका पेंट खर्चा हो जाता है। तो टोटल इसे बनाने का जो कॉस्टिंग आपका आने वाला है वो आने वाला है चार सौ रुपया। अब दोस्तों इस चार सौ रुपए के प्रोडक्ट को बनाकर आप मार्केट में पंद्रह हजार में भी सेल कर सकते हैं, लेकिन जैसे कि मैंने कहा काफी सारे लोग इसे ग्यारह हजार बारह हजार में सेल कर रहे हैं। सो मैं मान के चलता हूं आप इसे कम से कम प्राइस में मतलब दस हजार रुपए में सेल करने वाले हैं। अब अगर आप दस हजार रुपए में सेल करेंगे तो पर प्रोडक्ट के ऊपर आपको कितना प्रॉफिट हो सकता है, चलिए उसका भी कैलकुलेशन कर लेते हैं। अब देखिए दोस्तों ये प्रोडक्ट बनाने के बाद में आपको इंडिया के अंदर तो सेंड करना नहीं है, आपको बाहर के देशों में सेंड करना है। हो सकता है आपको ऑर्डर यूएसए से मिले, यूके से मिले, फ्रांस से मिले या किसी और देश से भी आपको मिल सकता है। सो वहां पे प्रोडक्ट भेजने के लिए आपका कॉस्टिंग थोड़ा सा ज्यादा होने वाला है। मतलब मैं मान के चलता हूं कि लगभग आपका पंद्रह सौ रुपए से लेकर दो हजार रुपए तो खर्चा होगा ही होगा, क्योंकि देखिए आपका जो प्रोडक्ट है उसका वेट भी ज्यादा होगा। अगर पत्थर ही दो किलो के हैं और बाकी की चीजों का भी वजन होने वाला है तो टोटल समझ के चलते हैं कि ढाई किलो वजन होता है। अब आप ढाई किलो की कोई भी चीज इंडिया से बाहर के देश में सेंड करेंगे तो कम से कम पंद्रह सौ रुपए से लेकर दो हजार रुपए खर्चा तो आने वाला ही है। सो मैं यहाँ पे आपका कॉस्टिंग पकड़ लेता हूँ दो हजार रुपया ट्रांसपोर्टेशन के लिए। उसके बाद में ये जो दस हजार रुपए का अमाउंट आपको जो मिलेगा वो मिलेगा पेपाल के थ्रू। तो पेपाल के भी सर्टेन चार्जेस होते हैं, तो वो चार्जेस होते हैं लगभग पांच परसेंट के आसपास। तो दस हजार का पांच परसेंट हो जाता है पांच सौ रुपया। उसके बाद में ये प्रोडक्ट आप सेल कर रहे हैं इट्जी के प्लेटफॉर्म पे, तो वहां पे उसको भी आपको चार्जेस पे करने होंगे। सो लगभग उसके चार्जेस होते हैं छह से साढ़े छह परसेंट के बीच में। सो मैं यहाँ पे छह परसेंट ही पकड़ लेता हूं, तो दस हजार का छह परसेंट हो जाता है छह सौ रुपया। तो छह सौ रुपया आपको वहां पे खर्चा हो जाएगा। अब दोस्तों टोटल कैलकुलेट कर लेते हैं कितना कॉस्टिंग आपका आने वाला है। देखिए चार सौ रुपए में आपका प्रोडक्ट बनके तैयार हो गया, दो हजार रुपए आपका डिलीवरी कॉस्ट पकड़ लेते हैं, पांच सौ रुपए आपका पेपाल का हो गया और छह सौ रुपया हो गया एटजी के चार्जेस। मतलब टोटल आपका कॉस्टिंग पड़ेगा साढ़े तीन हजार रुपया।
आप बेच रहे हैं दस हजार रुपए में, तो पर प्रोडक्ट के ऊपर आपको साढ़े छह हजार रुपए का प्रॉफिट हो सकता है। अब आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे बोलना बहुत आसान है, इतना प्रॉफिट हो नहीं सकता क्योंकि हमको ऑर्डर ही नहीं मिलेंगे। सो दोस्तों मैं आपको एक चीज बोलना चाहूंगा, अगर इनिशियली आपने स्टोर बनाया और आपको ऑर्डर नहीं मिल रहे तो आप एडवर्टाइजमेंट तो चला सकते हैं। इट्जी के प्लेटफॉर्म के ऊपर आपको ऑप्शन मिलता है कि आप वहां पे अपने प्रोडक्ट की एडवर्टाइजमेंट कर सकते हैं और एडवर्टाइजमेंट करने से आपको ऑर्डर मिलेंगे ही मिलेंगे। अब देखिए एडवर्टाइजमेंट के लिए इट्जी बोलता है कि आप एक डॉलर से लेकर पच्चीस डॉलर तक खर्चा कर सकते हैं। अब एक डॉलर को अगर आप इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करेंगे तो होगा लगभग अस्सी बयासी रुपए के आसपास और पच्चीस डॉलर हो जाएगा लगभग दो हजार रुपए के आसपास। मतलब आप अस्सी रुपए से लेकर दो हजार रुपए तक खर्चा कर सकते हैं प्रोडक्ट को सेल करवाने के लिए। सो अगर इस प्रोडक्ट के अंदर आपको साढ़े छह हजार रुपए का प्रॉफिट है और आपने पांच सौ रुपए भी खर्चा कर दिया एडवर्टाइजमेंट के ऊपर तो डेफिनेटली आपको ऑर्डर मिलेंगे ही मिलेंगे। सो पर प्रोडक्ट के ऊपर आपको नेट प्रॉफिट जो हो सकता है वो हो सकता है छह हजार रुपए का। अब दोस्तों मैं मान लेता हूं आपने नया स्टोर ओपन किया तो आपको इनिशियली उतने ज्यादा ऑर्डर्स रिसीव नहीं होंगे। अगर आपको महीने के अंदर चार से पांच ऑर्डर भी आ गए तो आप समझ सकते हैं कितने पैसे आप कमा सकते हैं। आपका जो प्रॉफिट हो जाएगा वो हो जाएगा चौबीस हजार रुपए से लेकर तीस हजार रुपए के बीच में। अब दोस्तों अगर आप ये जानना चाह रहे हैं वो कौन सी कुरियर कंपनी है जिसके थ्रू हम इंडिया से बाहर के देशों में अपने प्रोडक्ट को सेंड कर पाएंगे, सो मैं आपको बता देता हूं मल्टीपल ऑप्शंस अवेलेबल हैं। देखिए सबसे पहले तो इट्जी ने अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर कुछ कुरियर कंपनीज के साथ ऑलरेडी टाई अप किया हुआ है, सो आप उनके थ्रू अपने प्रोडक्ट को सेंड करवा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अपने लेवल पे भी चाहें तो अपने आसपास में जो कुरियर कंपनीज होती हैं उनसे बात कर सकते हैं। मैं आपको कुछ कुरियर कंपनीज के नाम बता देता हूं। देखिए आप फेडेक्स के थ्रू सेंड कर सकते हैं, डीएचएल करके कुरियर कंपनी उसके थ्रू सेंड कर सकते हैं, इसके अलावा डिलीवरी करके कुरियर कंपनी उसके थ्रू भी सेंड किया जा सकता है, ई कॉम एक्सप्रेस करके भी एक कंपनी उसके थ्रू भी किया जा सकता है। साथ ही साथ में हमारा जो इंडिया पोस्ट है उसके थ्रू भी आप प्रोडक्ट अपने देश से बाहर के देशों में सेंड कर सकते हैं और इसकी प्राइस भी काफी कम होती है। सो आप अपने लेवल पर रिसर्च कर लीजिए किसके थ्रू आप सेंड करना चाहते हैं। अगर आपको कुछ भी समझ में ना आए तो आप इट्जी के प्लेटफॉर्म के ऊपर जो ऑप्शंस अवेलेबल है उनके थ्रू भी सेंड करवा सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो रिक्वेस्ट करता हूं प्लीज लाइक कीजिए और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, ताकि हो सकता है अगर आप ये business करना नहीं चाह रहे, कोई और business करना चाह रहा है तो वो इसे कर पाए और अच्छे खासे पैसे कमा पाए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में फिर नए कमाने के तरीकों के साथ।